नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके लिए लेकर एक प्रेरणादायक मज़ेदार कहानी, क्योंकि कहानी सुनना आपको बहुत पसंद है। तो बच्चों, सबसे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो इसे सब्सक्राइब करें और देखें यह कहानी। आज की कहानी है बच्चों एक चालाक बफेलो की, एक चालाक भैंसी की कहानी। एक गांव में एक किसान रहता था। उसके पास एक भैंसा था, यानी बफेलो था। उसने अपने बफेलो का नाम कालू रखा था। कालू अपने मालिक के साथ खेतों में काम करता था और उसका पूरा सहयोग करता था, जिससे कि किसान को अच्छी पैदावार मिलती थी और उसको अच्छा धन प्राप्त होता था। किसान भी कालू की पूरी देखभाल करता था और वह कालू से बहुत प्यार करता था। कालू भी किसान को पूरी तरह से खुश रखता था। धीरे धीरे किसान एक और भैंसा खरीद लाया। अब कालू अपने मित्र के साथ मिलकर किसान का सहयोग करता था। वह दोनों मिलकर किसान के खेत में काम करते, जिससे किसान को अच्छी पैदावार मिलती थी। एक दिन बच्चों खेत में काम करते करते कालू गिर पड़ा और वह उठ नहीं पाया। वह बहुत कमज़ोर हो गया था। किसान समझ गया कि कालू अब बूढ़ा हो गया है, अब उससे काम करवाना उस पर अत्याचार करना होगा। इसलिए अगले दिन किसान कालू को लेकर जंगल गया। वहां जाकर उसने कालू के गले से रस्सी निकाल दी और कालू से बोला, कालू अब तुम आज़ाद हो, अब तुम्हें काम करने की आवश्यकता नहीं है। इस हरे भरे जंगल में तुम आज़ादी से घूमो फिरो, हरी हरी घास खाओ और जो मन है वो करो। जब तुम्हें मेरी याद आए तब तुम मेरे पास चले आना। अब तुम आज़ाद हो। कालू थोड़ा सा दुखी हुआ, लेकिन कुछ समय बाद वह धीरे धीरे जंगल में घुलने मिलने लगा। इधर उधर टहलता रहा, हरी घास खाता रहा। उसे वहाँ एक गुफा दिखाई पड़ी।
कालू गुफा की ओर बढ़ा। वह गुफा के अंदर गया। उसने आवाज़ लगाई, कोई है? मगर वह गुफा खाली थी बच्चों, उस गुफा में कोई नहीं था। अतः अब कालू उस गुफा में ही रहने लगा। उसने उसी को अपना घर बना लिया। अब तो कालू आराम से वहाँ रहता और हरी हरी घास खाता। उस गुफा के पास बच्चों एक चालाक लोमड़ी रहती थी। वह कई दिनों से कालू पर नज़र रखे हुए थी। उसे कालू का इस तरह घूमना फिरना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। एक दिन वह कालू के पास गई और बोली, ए दुष्ट प्राणी, तुम कौन हो? तुम जानते हो मैं इस जंगल का राजा हूँ। कालू इतने दिनों में जंगली जानवरों से परिचित हो गया था। वह जान गया यह लोमड़ी बहुत ही धूर्त है। लोमड़ी फिर से बोली, मैं तुमको इस गुफा से निकालती हूँ, तुम इस गुफा से चले जाओ, यहाँ मैं रहूँगी। लेकिन कालू उससे डरा नहीं। उसने कहा अच्छा मैं जानता हूँ तुम बहुत धूर्त हो, तुम इस जंगल की राजा नहीं हो, यह गुफा मेरी है, इसमें मैं रहूँगा। लोमड़ी बहुत गुस्सा हो गई, लेकिन कालू डरा नहीं। उसने कहा, आज के बाद तुम मेरे किसी काम में दखलंदाजी नहीं दोगी, मैं इसी गुफा में रहूँगा। और वहाँ से चल दिया। लेकिन वह जान गया था कि लोमड़ी बहुत ही धूर्त और चालाक है, उसे उससे संभल कर रहना होगा। एक दिन की बात है बच्चों, रात का समय था। कालू को शेर की दहाड़ने की आवाज़ सुनाई पड़ी। कालू जग गया। वह जान गया कि यह गुफा एक शेर की है और वह इस गुफा में वापस आ गया है। लेकिन कालू अब करता भी क्या, बाहर जाता तो शेर उसे खा जाता। लेकिन उसने थोड़ा हिम्मत से काम लिया। उसने सोचा, अगर मैं डरूंगा तो मैं अवश्य ही शेर का शिकार हो जाऊंगा। कालू ने सोचा कि बाहर से अंदर तो दिखाई नहीं पड़ रहा होगा। कालू बहुत जोर से बोला, ए दुष्ट प्राणी, मैं इतनी देर से भूखा तेरा इंतजार कर रहा हूँ, जल्दी आओ, मुझे तुम्हें खाना है, मुझे बहुत जोर की भूख लगी है। शेर ने जैसे ही सुना, उसे भैंसा तो दिखाई नहीं पड़ा, लेकिन वह बहुत डर गया। उसे लगा उसकी गुफा में कोई विशाल जानवर आकर रहने लगा है।
कालू फिर बोला, ए मूर्ख, तुझे सुनाई नहीं पड़ रहा? अंदर आओ, मुझे भूख लगी है, मुझे तुम्हें खाना है। अब तो शेर समझ गया कि वास्तव में कोई विशाल जानवर है और वहाँ से भाग गया। रास्ते में बच्चों अगले दिन शेर को वही लोमड़ी मिली। लोमड़ी ने पूछा, अरे शेर महाराज कहाँ थे? आपको पता है आपकी गुफा में एक जानवर रहने लगा है और वह जानवर आराम से आपकी गुफा में रहता है, सारा दिन जंगल में घूमता फिरता है। आप चलिए वापस अपनी गुफा में रहिए चलकर। शेर ने कहा, नहीं बहन नहीं, पता है वह जानवर बहुत ही विशाल है, कल मैं बच गया वरना वह मुझे खा जाता। लोमड़ी बोली, <laughs> अरे शेर महाराज, आप तो जंगल के राजा हो, वह कोई विशाल जानवर नहीं है। हाँ देखने में बड़ा लगता है, लेकिन आपसे महान या आपसे विशाल नहीं है। आप मेरे साथ चलिए, देखें कैसे वह आपको खाता है। शेर बोला, अच्छा मुझको मूर्ख समझा है, मैं जाऊंगा और वो मुझे खा जाएगा। मैं नहीं जाने वाला, कल मैं बहुत डर गया हूँ। लोमड़ी बोली, ठीक है महाराज, ऐसा करते हैं, मैं आपके साथ चलती हूँ और देखती हूँ कैसे वो आपको खाता है। आप मुझे अपने आप से बांध लीजिएगा। शेर ने एक रस्सी से खुद को और उस लोमड़ी को बांध लिया और दोनों उस गुफा की ओर चलने लगे। लोमड़ी जो थी वो मन ही मन सोच रही थी, अरे वाह, आज उस घमंडी को मजा चखाऊंगी, आज वह शेर का निवाला बन जाएगा और शेर मुझे अपने साथ उस गुफा में रहने देगा। यह सोचकर बच्चों लोमड़ी शेर के साथ पहुंची। भैंसे ने, उस कालू ने अंदर से देखा कि लोमड़ी आ रही है। उसे समझने में कुछ देर न लगी। वह समझ गया कि यह धूर्त लोमड़ी ही शेर को यहाँ लेकर आई है। लेकिन बच्चों, कालू ने फिर से हिम्मत से काम लिया। उसने कुछ देर तक सोचा विचारा और जैसी ही लोमड़ी गुफा के द्वार पर पहुंची, वह जोर से बोला, ए दुष्ट लोमड़ी, तुझसे कहा था कि दो शेर लेकर आना, तू एक शेर लेकर आई है। आज इसके साथ मैं तुझे भी खा जाऊंगा। मैं कल रात से भूखा हूँ। कल एक जानवर आकर दरवाजे से ही लौट गया। आज मैं बहुत अधिक भूखा हो गया हूँ। तुझसे कहा था दो शेर लाना, आ मैं तुझ दोनों को एक साथ ही खा जाता हूँ और अपनी भूख मिटा लेता हूँ। जल्दी लेकर आ इस शेर को, मैं बहुत अधिक भूखा हो गया हूँ।
बच्चों, शेर ने जैसे ही सुना, वो तो और अधिक घबरा गया। उसने लोमड़ी से कहा अच्छा तो तुम इसके लिए काम करती हो, अब मैं तुमको नहीं छोड़ूँगा। आज तुम मुझे इसका निवाला बनाने लाई थी। और ऐसा कहते बच्चों, वह लोमड़ी को घसीटते हुए वहाँ से बड़ी तेज़ी से भागा। लोमड़ी उसके पीछे पीछे बेचारी घिसटती हुई चली गई। और कालू समझ गया कि धैर्य और हिम्मत से अगर काम लिया जाए तो बड़ी से बड़ी मुसीबत को भी टाला जा सकता है और वह उसी गुफा में रहने लगा। और बच्चों, उधर उस धूर्त लोमड़ी का बहुत बुरा हाल हुआ। उस शेर ने पलट कर नहीं देखा। वह उस लोमड़ी को घसीटते हुए दूर जंगल के बाहर चला गया। और कालू अब निडर होकर उस गुफा में रहने लगा और उस जंगल में आनंद से अपना जीवन बिताने लगा। तो देखा बच्चों, धैर्य और हिम्मत से किसी भी बड़े से बड़े संकट को टाला जा सकता है और हमें धूर्त लोगों से बच के रहना चाहिए। तो आज की कहानी आपको कैसे लगी, ज़रूर लिख के भेजिए। और बच्चों, इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें and stay home, stay safe. Thank you so much.